Hello everyone, Jharkhand current affairs के आज के सेशन में डिस्कस करेंगे झारखंड के सभी करंट अफेयर्स और इसके साथ ही साथ डिस्कस करेंगे नेशनल लेवल के उस करंट अफेयर्स को जो झारखंड के सभी एग्जाम के लिए तो इंपॉर्टेंट है ही, इसके साथ ही साथ नेशनल लेवल के सभी एग्जाम जैसे आरआरबी, एनटीपीसी और इसके साथ ही साथ SSC के सभी एग्जाम के लिए महत्वपूर्ण है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। आज है 27 सितंबर, देखते हैं 27 सितंबर के इंपॉर्टेंट करंट अफेयर्स। इससे पहले यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले और इसके साथ ही साथ टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर ले, जहां पर से आप हर दिन करंट अफेयर्स की पीडीएफ और इसके साथ ही साथ महत्वपूर्ण वीडियो लिंक भी प्राप्त कर सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज के इंपॉर्टेंट करंट अफेयर्स। आज का पहला क्वेश्चन है, सिद्धू कानू का जन्मस्थान भोगनाडीह किस जिला के अंतर्गत आता है? ऑप्शन है आपके जामताड़ा, साहिबगंज, दुमका या फिर गोड्डा। इसका राइट आंसर हो जाएगा जो भोगनाडीह स्थान है जहां पे सिद्धू कानू का जन्म हुआ था, वह जो स्थान है यह साहेबगंज जिला के अंतर्गत आता है। बात करते हैं थोड़ी सी इसके बारे में डिटेल में। तो वीर सिद्धू कानू के जन्म स्थान भोगनाडीह जो आपका साहेबगंज जिला के अंतर्गत आता है, अभी भी वहां उनके वंशज निवास करते हैं। हाल ही में उनके एक वंशज रामेश्वर मुर्मू की हत्या हो गई है और जिसकी जांच सीबीआई से कराने की बात हमारे जो मुख्यमंत्री हैं श्री हेमंत सोरेन जी, उन्होंने की है। आपको बता दें, सिद्धू कानू, चांद भैरव तथा फूलो और झानो का झारखंड में स्वतंत्रता आंदोलन को विकसित करने में महत्वपूर्ण योगदान है। इन्होंने अपना महत्वपूर्ण योगदान दिया था और भारत की स्वतंत्रता के लिए इन्होंने अपनी जान की कुर्बानी दे दी थी। चलिए बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। इको टूरिस्ट सर्किट के रूप में झारखंड के किन पर्यटन स्थलों को विकसित किया जाएगा? ऑप्शन है दलमा, चांडिल, गेतलसूद, मिर्चैया व नेतरहाट या फिर ये सभी। इसका राइट आंसर हो जाएगा ये सभी जो पर्यटक स्थल हैं इन सभी को इको टूरिस्ट सर्किट के रूप में डेवलप किया जाएगा। बात करते हैं थोड़ी सी और इनके बारे में। तो जैसा कि आप सभी को पता है झारखंड में पर्यटन स्थलों की संख्या काफ़ी है, लेकिन इनका डेवलपमेंट अभी पूरी तरीके से नहीं हो पाया है। इसी को डेवलप करने के लिए इन्हें इको टूरिस्ट सर्किट के रूप में मान्यता दी जाएगी। और इनमें कौन-कौन से मुख्य रूप से हैं, तो अभी शुरुआती दिनों में दलमा, चांडिल, गेतलसूद, नेतरहाट और मिर्चैया को शामिल किया गया है। चलिए बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। झारखंड राज्य में रक्तदान पखवाड़ा कब से कब तक आयोजित किया जाएगा? ऑप्शन है 5 अक्टूबर से 15 अक्टूबर, 1 अक्टूबर से 15 अक्टूबर, 2 अक्टूबर से 15 अक्टूबर या फिर 1 अक्टूबर से 27 अक्टूबर। इसका राइट आंसर हो जाएगा ये जो स्वच्छता पखवाड़ा है यह 1 अक्टूबर से 15 अक्टूबर के बीच आयोजित किया जाएगा। बात करते हैं थोड़ी सी इसके बारे में डिटेल में।
तो झारखंड राज्य में रक्तदान पखवाड़ा 1 अक्टूबर से 15 अक्टूबर तक आयोजित किया जाएगा। और आपको बता दें, यह जो आयोजन है यह किया जा रहा है झारखंड राज्य एड्स कंट्रोल सोसाइटी के द्वारा और जिसके निदेशक हैं राजीव रंजन। आपको बता दें, इसके तहत 15 दिनों में 50,000 यूनिट रक्त संग्रह करने का लक्ष्य रखा गया है। साथ ही इसमें स्वास्थ्य विभाग भी प्रमुख भूमिका निभाएगा और स्वास्थ्य विभाग के जो प्रधान सचिव हैं वो हैं डॉक्टर नितिन कुलकर्णी। चलिए बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। अगला क्वेश्चन है, भारत की पहली राफेल चलाने वाली महिला पायलट कौन है? ऑप्शन है अन्वी चतुर्वेदी, भावना कांत, शिवानी सिंह या फिर शिवांगी। इसका राइट आंसर है शिवानी सिंह। शिवानी सिंह राफेल चलाने वाली पहली महिला पायलट हैं। बात करते हैं थोड़ी सी इनके बारे में डिटेल में। तो शिवांगी सिंह पहली महिला फाइटर प्लेन राफेल चलाने वाली पायलट हैं। साथ ही साथ हाल ही में 10 सितंबर को राफेल को भारतीय वायुसेना में शामिल किया गया है। कहां से? अंबाला कैंट से। ध्यान रखेंगे अंबाला कैंट को भी। साथ ही साथ शिवांगी सिंह जो 10 फाइटर प्लेन चलाने वाली वायुसेना की पायलट हैं उनमें से एक हैं और इन्हें 2017 में एयरफोर्स में पायलट के रूप में नियुक्त किया गया था। आपको बता दें इनका संबंध वाराणसी से है और वाराणसी कहाँ है? तो उत्तर प्रदेश में है। शिवांगी भारतीय नौसेना की पहली फाइटर प्लेन उड़ाने वाली पायलट है। ध्यान रखेंगे ये है शिवांगी सिंह और मैं बात कर रहा हूं सिर्फ शिवांगी की। जो शिवांगी सिंह है वो आईएएफ मतलब कि इंडियन एयरफोर्स की महिला पायलट हैं, जबकि शिवांगी, सिर्फ शिवांगी, शिवांगी के साथ सिंह नहीं लगा हुआ है। ये जो शिवांगी है ये नौसेना की फाइटर प्लेन उड़ाने वाली पायलट है, मतलब कि इंडियन नेवी की। इस चीज़ का कंफ्यूजन में बहुत ज़्यादा ध्यान रखेंगे क्योंकि नाम एक ही होने के कारण इसमें कंफ्यूजन हो सकता है। जो एयरफोर्स है उसमें शिवांगी सिंह है, जो नेवी है उसमें सिर्फ शिवांगी है। आपको बता दें भारतीय वायुसेना के चीफ ऑफ एयर स्टाफ अभी कौन है? तो राकेश कुमार सिंह भदौरिया है। और आपको बता दें जो भारतीय वायुसेना है उसका जो मोटो है वो है touch the sky with glory, touch the sky with glory. चलिए बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। सीएट टायर के ब्रांड एम्बेसडर कौन है? ऑप्शन है आमिर खान, आयुष्मान खुराना, राजकुमार राव या फिर विराट कोहली। इसका राइट आंसर है जो सीएट टायर से CEAT, सीएट टायर है, इसके ब्रांड एम्बेसडर बनाए गए हैं आमिर खान। आमिर खान को इसका ब्रांड एम्बेसडर बनाया गया है। बात करते हैं थोड़ी सी इनके बारे में डिटेल में। तो बॉलीवुड एक्टर आमिर खान को सीएट टायर का ब्रांड एम्बेसडर बनाया गया है। दो वर्षों के लिए इन्हें जो सीएट कंपनी के पेरेंट ग्रुप है, मतलब कि जो मेन ग्रुप है उसका नाम है रामा प्रसाद गोयनका ग्रुप। ध्यान रखेंगे रामा प्रसाद गोयनका ग्रुप के सीएट टायर लिमिटेड को प्रमोट करने के लिए इन्हें ब्रांड एम्बेसडर बनाया गया है। सीएट उन्नीस से ही क्रिकेट से जुड़ा हुआ है, जो सीएट क्रिकेट रेटिंग के रूप में अनुबंधित है। मतलब कि जो भी क्रिकेट की रेटिंग आती है उसे सीएट टायर क्रिकेट रेटिंग के नाम से जाना जाता है। आमिर खान सीएट को दुबई में जो आईपीएल आयोजित किया जा रहा है उसको प्रमोट करते हुए दिखेंगे। चलिए बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। World risk report, world risk report 2020 में भारत का क्या स्थान है? ऑप्शन है 89, 58, 97 या फिर 78। इसका राइट आंसर हो जाएगा भारत को 89th rank दिया गया है। बात करते हैं थोड़ी सी इसके बारे में डिटेल में। तो वर्ल्ड रिस्क रिपोर्ट 2020 के अनुसार भारत को 89वां रैंक दिया गया है। आपको बता दें इसमें टोटल 181 देशों ने पार्टिसिपेट किया था। World risk report United Nations University Institute for Environment and Human Security, काफी लंबा नाम है, ध्यान से समझेंगे। United Nations University Institute for Environment and Human Security, जिसे शॉर्ट में कहा जाता है UNUEHS। क्या कहा जाता है? UNUEHS। और आपके बता दें इसके साथ ही साथ इसमें जो ये रिपोर्ट है इसमें तैयार करने में एक और इंस्टीट्यूट शामिल है, उसका नाम है International Law of Peace and Harmonic Conflict. International Law of Peace and Harmonic Conflict, ये दोनों जो मिलकर है इस रिपोर्ट को तैयार करती है। आपको बता दें श्रीलंका, भूटान और मालदीव को भारत से ज़्यादा सुरक्षित बताया गया है। साथ ही बता दें पहले स्थान पर इसमें वनातु और दूसरे स्थान पर टुंडा है। चलिए बात करते हैं थोड़ी सी इनके बारे में और। तो यह जो रिपोर्ट है यह विशेषकर प्राकृतिक आपदाओं जैसे जो आंधी है, साथ ही साथ बाढ़, सूखा और समुद्री तल में बढ़ोतरी, मतलब कि जो आपका सी लेवल है, सी लेवल में पानी धीरे धीरे भूमि के ऊपर चढ़ते जा रहा है और इसी का जो खतरा है उसी को सी लेवल में बढ़ोतरी कहा जाता है। आपको बता दें तो इन्हीं सब रिस्क के ऊपर ये जो इंडेक्स है ये तैयार किया जाता है। वर्ल्ड रिस्क इंडेक्स जो है वर्ल्ड रिस्क रिपोर्ट 2020 का ही हिस्सा है, जिसमें प्रमुख रूप से फोर्स्ड डिस्प्लेसमेंट एंड माइग्रेशन, मतलब कि किसी को जोर जबरदस्ती से जब अपने जगह से हटा दिया जाता है और वो दूसरे स्थान पर चले जाने के बाद अपना जीवन यापन करते हैं, इसी को इस रिपोर्ट में आधार बनाया गया है और इससे वर्ल्ड में जितने भी लोग प्रभावित हुए हैं उसी के ऊपर यह आंकड़ा तैयार किया गया है। चलिए बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। अंत्योदय दिवस कब मनाया जाता है? 24 सितंबर, 25 सितंबर, 26 सितंबर या फिर 27 सितंबर? इसका राइट आंसर हो जाएगा जो अंत्योदय दिवस है यह 25 सितंबर को मनाया जाता है। बात करते हैं इसके बारे में थोड़ी सी डिटेल में। तो अंत्योदय दिवस पंडित दीनदयाल उपाध्याय की जयंती पर मनाया जाता है। मोदी सरकार द्वारा 25 सितंबर 2014 को इसकी घोषणा की गई थी। कब? 25 सितंबर 2014 को, जब मोदी सरकार पहली बार बनी थी। पंडित दीनदयाल उपाध्याय का जन्म 25 सितंबर 1916 को हुआ था मथुरा में, और जिन्होंने जनसंघ की स्थापना की थी। आपको बता दें यही जनसंघ आगे जाके भारतीय जनता पार्टी के रूप में विकसित हुई।
जनसंघ के नेता के रूप में इन्होंने उन्नीस सौ तिरपन से उन्नीस सौ अड़सठ तक कार्य किया था। अंत्योदय का अर्थ गरीबों का उत्थान है। आपको बता दें इसके साथ ही साथ मुगलसराय स्टेशन जो है, जो मुगलसराय जंक्शन है, उसका नाम दीनदयाल उपाध्याय स्टेशन के रूप में ही रखा गया है। चलिए बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। You rise नामक पोर्टल, you rise नामक पोर्टल राष्ट्रीय शिक्षा नीति को अपनाने के लिए किस राज्य सरकार द्वारा शुरू किया गया है? तो इसके ऑप्शंस है उत्तर प्रदेश सरकार, मध्य प्रदेश सरकार, असम या फिर हिमाचल प्रदेश। इसका राइट आंसर हो जाएगा जो उत्तर प्रदेश सरकार है, इन्होंने you rise, you rise नाम का एक पोर्टल बनाया है जो राष्ट्रीय शिक्षा नीति को प्रभावी ढंग से राज्य में लागू कराने के लिए मदद करेगा। और ये जो पोर्टल है इसके तहत विद्यार्थियों को ऑनलाइन परीक्षाओं तथा अध्ययन सामग्री के साथ साथ रिकॉर्डेड वीडियो, लाइब्रेरी इत्यादि की सुविधा दी जाएगी, जिससे कम से कम 20 लाख विद्यार्थी लाभान्वित होंगे, उनको सुविधा दी जाएगी। चलिए बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। United Nations Interagency Task Force, United Nations Interagency Task Force पुरस्कार किस भारतीय राज्य द्वारा जीता गया है? ऑप्शन है गुजरात, महाराष्ट्र, केरल या फिर गोवा। इसका राइट आंसर हो जाएगा ये जो पुरस्कार जीता गया है यह केरल राज्य द्वारा जीता गया है। बात करते हैं थोड़ी सी डिटेल में, तो United Nations Interagency Task Force award Kerala के बेहतर ढंग से असंक्रमित रोगों को रोकने के लिए जो अवार्ड है उस अवार्ड का नाम है non communicable diseases award 2020। Non communicable diseases award 2020 मतलब कि असंक्रमित, मतलब कि जो संक्रमण नहीं होता है वैसे असंक्रमित रोगों को रोकने के लिए यह पुरस्कार दिया गया है। और इसमें इसके आउटस्टैंडिंग कंट्रीब्यूशन मतलब कि असामान्य जो इसका दायित्व है उसको निभाया बेहतर रूप से केरल ने, इसीलिए यह जो पुरस्कार है यह केरल को दिया गया है। ज्ञात हो कि संक्रमित रोगों को रोकना जो है ये सतत विकास लक्ष्य का कार्यक्रम का हिस्सा है। आपको बता दें जो सतत विकास लक्ष्य है यह प्रमुख रूप से 2030 तक पूरा किया जाना है। टोटल 17 सतत विकास लक्ष्य हैं। मैंने विभिन्न वीडियो में सतत विकास लक्ष्य के बारे में डिस्कशन किया है। अगर आप कंटिन्यूअस करंट अफेयर सेशन देख रहे होंगे तो आपको पता होगा। आपको बता दें जो केरल राज्य है यह भारत में नंबर वन है असंक्रमित रोगों को रोकने में, मतलब कि वैसे रोग जो एक दूसरे से ट्रांसमिट नहीं होते, एक दूसरे से संक्रमण में नहीं आते, वैसे रोगों को केरल में रोकने के लिए बहुत ही ज़्यादा काम किया गया है और इसी के लिए इन्हें United Nations Interagency Task Force award दिया गया है। पूरे विश्व में छह स्वास्थ्य मंत्री ऐसे हैं जिनको यह पुरस्कार दिया गया है और उनके राज्य का प्रतिनिधित्व करने के लिए उन्हें यह पुरस्कार दिया गया है। केरल के जो मुख्यमंत्री हैं अभी कौन है? पिनरई विजयन है। और राज्यपाल कौन है? तो आरिफ मोहम्मद खान है। आपको बता दें इसमें जो कम्युनिस्ट पार्टी है उसकी सरकार है। चलिए बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की।
International day for total elimination of nuclear weapon कब मनाया जाता है? ऑप्शन है 28 सितंबर, 24 सितंबर, 26 सितंबर या फिर 25 सितंबर। पहले देखिए international day for total elimination of nuclear weapon होता क्या है, इसके बारे में डिटेल से जान ले। तो जो international day for total elimination of nuclear weapon 26 सितंबर को मनाया जाता है, ध्यान रखेंगे, जिसका लक्ष्य विश्व को परमाणु हथियार से मुक्त करना है। आप लोगों को पता होगा कि जो परमाणु हथियार है उसको ज़्यादा महत्व देने के कारण कई ऐसे देश हैं जिनका सामाजिक और आर्थिक विकास रुक गया है, क्योंकि परमाणु हथियारों को जो बनाने में खर्च होता है वो बहुत ही ज़्यादा होता है, जिससे सभी देश अफोर्ड नहीं कर सकते, सभी देश उसका प्रयोग करने में असक्षम हो जाते हैं। 2013 दिसंबर में, ध्यान रखेंगे, दिसंबर 2013 में संयुक्त राष्ट्र महासभा द्वारा इसके लिए एक नियम पारित किया गया था, जिसमें 26 सितंबर 2013 को न्यूयॉर्क में यह दिवस मनाने की घोषणा की गई। बता दें यह जो दिवस है वो कब मनाया जाता है? तो 26 सितंबर को। राइट आंसर इसका कब हो जाएगा? 26 सितंबर हो जाएगा। चलिए बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। वर्ल्ड एनवायरनमेंट हेल्थ डे कब मनाया जाता है? 25 सितंबर, 26 सितंबर, 27 सितंबर या फिर 8 सितंबर? इसका राइट आंसर हो जाएगा, चलिए आप बताइए, गेस कीजिए, तब तक मैं इसके बारे में डिटेल में बताता हूं। तो देखिए वर्ल्ड एनवायरनमेंट हेल्थ डे मनाया जाता है 26 सितंबर को। और आपको बता दें इसका उद्देश्य परिवार, जो आपका पर्यावरण है, जो पर्यावरण है मतलब जो, जो एनवायरनमेंट है उसको स्वस्थ रखना है। और आपको बता दें जो इसके लिए एक थीम है वो है environmental health a key public health intervention in disease pandemic prevention. Theme क्या है? Environmental health a key public health intervention in disease pandemic prevention. साथ ही बता दें international federation of environmental health, कौन सा? International federation of environmental health के द्वारा इस दिवस को मनाने की घोषणा 2011 में हुई थी। International federation of environmental health की स्थापना 1986 में की गई थी और इसका मुख्यालय है आपका लंदन में। कहाँ है मुख्यालय? लंदन में है। तो यह दिवस कब मनाया जाता है? तो 26 सितंबर को मनाया जाता है। तो राइट आंसर इसका क्या हो जाएगा? 26 सितंबर इसका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। बौद्धिक संपदा, इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी, बौद्धिक संपदा को क्या कहा जाता है? इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी कहा जाता है। के सहयोग से भारत ने किस देश के साथ समझौता किया है? ऑप्शन से अमेरिका, इजराइल, नॉर्वे या फिर जापान। इसका राइट आंसर हो जाएगा इनमें से कोई नहीं। भारत ने समझौता किया है डेनमार्क के साथ। किसके साथ? डेनमार्क के साथ। किसमें? बौद्धिक संपदा मतलब कि इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी को सहयोग देने और साथ ही साथ भारत का सपोर्ट करने के लिए। बात करते हैं थोड़ा सा इसके बारे में डिटेल में। तो भारत ने डेनमार्क के साथ बौद्धिक संपदा सहयोग के लिए एक एमओयू पर हस्ताक्षर किया है और इसका उद्देश्य है भारत की बौद्धिक संपदा को विश्व पटल पर रखना। इसके समर्थन और रक्षा करने के लिए जो डेनमार्क है वो भारत की मदद करेगा। इसमें भौगोलिक पहचान मतलब कि geographical identification, patent, industrial design और साथ ही साथ ट्रेडिशन को एक दूसरे से बांटा जाएगा और एक दूसरे को इसे पेटेंट कराने में सहयोग किया जाएगा। आपको बता दें इसमें जो क्रिएटिव इंडिया इनोवेटिव इंडिया 2016 क्या है, क्रिएटिव इंडिया इनोवेटिव इंडिया 2016 एक नीति बनाई गई थी, उसी का यह जो एमओयू है एक हिस्सा है। बता दें जो बौद्धिक संपदा या फिर इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी होती है काफ़ी प्राइवेट प्रॉपर्टी होती है और इसकी चोरी करना एक अपराध माना जाता है। और इसके तहत जो देश हैं उन देशों के बीच काफ़ी ज़्यादा कंपटीशन होता है, क्योंकि जो भी आपका इन्वेंशन होगा, जो भी नया चीज़ बनाया जाएगा, उसका क्रेडिट लेने के लिए ये जो देश हैं इन देशों के बीच काफ़ी ज़्यादा जो प्रतिस्पर्धा है वो होती है। इसका सबसे बड़ा एग्जाम्पल आप कह सकते हैं अभी जैसे कि कोविड नाइन्टीन है, तो कोविड नाइन्टीन के दौरान सभी देश चाह रहे हैं कि जो वैक्सीन है सबसे पहले डेवलप करें और इसी में जो कॉन्सेप्ट है, जो आइडिया है, उसको एक देश दूसरे देश से चोरी करके वैक्सीन बनाने की कोशिश कर रहे हैं। तो ये कह सकते हैं इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी की चोरी है। और इसी सब चीज़ों को बहुत ही सिक्योर तरीके से करने के लिए डेनमार्क भारत को सपोर्ट करेगा और सजेशन देगा। चलिए बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। अत्याधुनिक हथियार विकसित करने के लिए भारत ने किस देश के साथ समझौता किया है? ऑप्शन है रूस, इजराइल, अमेरिका या फिर ईरान। इसका राइट आंसर हो जाएगा इजराइल। इजराइल के साथ भारत के संबंध काफी अच्छे हैं और इसी को देखते हुए इजराइल भारत की मदद करेगा। जो अत्याधुनिक तकनीक मतलब कि बहुत ही इनोवेटिव आइडिया के साथ बनने वाले हथियार, मतलब कि बहुत ही अच्छे टेक्नोलॉजी के साथ बनने वाले हथियार बनाने में भारत की मदद करेगा। आपको बता दें इजराइल हथियारों की सप्लाई करने वाला टॉप चार देशों में शामिल है। इजराइल से भारत में छियासठ हवाई सुरक्षा नियंत्रण रडार खरीदेगा और साथ ही साथ इसके ऊपर खर्च होगा चार हजार पाँच सौ सतहत्तर करोड़ रुपए। इसके साथ ही साथ इजराइल के साथ भारत के कई प्रमुख रक्षा सौदे हैं जिनके बारे में थोड़ा सा यहाँ पे देखेंगे। सबसे पहले तो है फाल्कन एयरक्राफ्ट, फिर डर्बी हवाई से हवा मिसाइल मतलब कि Derby air to air missile, Spider quick reaction anti craft aircraft missile, Spider quick reaction anti aircraft missile, उसके बाद है Python air to air missile और इसके साथ ही साथ और भी कई ऐसे कार्यक्रम हैं जो भारत और इजराइल के बीच चलाए जा रहे हैं। इसी में एक है प्रोजेक्ट चीता। प्रोजेक्ट चीता जो है एक प्रकार का ड्रोन जिसका नाम है हिरोन, हिरोन जो इजराइल में बना हुआ है उसे भारत के जो सैनिक हैं वो यूज करेंगे और इसे भारतीय सेना में शामिल किया जाएगा और इसकी संख्या 100 से भी अधिक है। आपको बता दें इजराइल की जो राजधानी है वो जेरूसलम में है और इसकी जो भाषा है वो हिब्रू है। कई बार पूछा जाता है कि इजराइल की भाषा क्या है, तो हिब्रू है। इजराइल की जो कह सकते हैं सबसे बड़ी धर्म है वो है यहूदी धर्म है और इजराइल के प्रधानमंत्री हैं वो है बेंजामिन नेतन्याहू। कौन है? बेंजामिन नेतन्याहू है। चलिए बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। जिमेक्स, जिमेक्स 2020 नौसेना अभ्यास किस किस देश के बीच किया जाएगा? ऑप्शन है भारत नेपाल, भारत जापान, भारत ब्रिटेन या फिर भारत अमेरिका। इसका एग्जाम्पल जो है वो आप समझ सकते हैं जे, जे मतलब क्या हो जाएगा? जापान है, तो जापान इसका राइट आंसर हो जाएगा। भारत और जापान के बीच ये जो एक्सरसाइज है ये आयोजित किया जाएगा, जो एक प्रकार का नौसेना मतलब कि नेवी एक्सरसाइज है, ध्यान रखेंगे। इसका आयोजन 26 सितंबर 2020 से 28 सितंबर 2020 के बीच होगा। यह अभ्यास 2012 से ही शुरू हुआ था और दो, आखिरी बार 2018 में हुआ था। मालाबार अभ्यास भी भारत, जापान और अमेरिका के बीच होता है, जहां पे जापान शामिल है। इसके साथ ही साथ धर्मा गार्जियन, मैत्री, सिनुयू जैसे कई ऐसे अभ्यास हैं जो जापान के साथ किए जाते हैं। जापान में हाल ही में नए प्राइम मिनिस्टर बनाए गए हैं जिसका नाम है योसुहिदे, योसुहिदे सुगा। योसुहिदे सुगा इसके नए प्रधानमंत्री बनाए गए हैं। तो ये थे आज के इंपॉर्टेंट करंट अफेयर्स। कैसे लगे कर, आपको कमेंट बॉक्स में बताना है और इसके साथ ही साथ जो भी आपके सजेशंस होंगे आप कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों तक इसको शेयर करें। मिलते हैं कल के करंट अफेयर्स में, तब तक के लिए आप सभी का धन्यवाद।